हेलो बच्चों, welcome to RP classes. आज की वीडियो में हम करेंगे इंग्लिश क्लास सिक्स्थ की है, जिसका चैप्टर हम सेवन कर रहे हैं, जिसका नाम है फेयर प्ले। इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, then the situation changed what is being refer to, यानी जब सिचुएशन बदल जाती है तो इसके बारे में क्या कहा गया। The situation is refer to agreement between Jumun and his aunt. Situation यानी परिस्थिति किसके बीच, किस किस के बीच में हुई थी? जमुन और उसकी आंट थी, उसके बीच जो समझौता हुआ था उनके बारे में सिचुएशन चेंज हो जाती है। It changed when Jumun and his wife begin to neglect her. यह उस टाइम बदल जाती है जब जुमुन और उसकी पत्नी ने उसकी आंट की परवाह करनी छोड़ दी। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। When Jumun's aunt realized that she was not welcome in his house, what arrangement did she suggest? जब जमुन की चाची को लगा कि उसने, यानी जो जमुन था उसके घर में अब उसका कोई आदर सत्कार नहीं करता, तब उसने क्या सुझाव दिया, क्या सजेस्ट किया? She suggested that she should be given a monthly allowances. उसने कहा कि उसको मासिक अलाउंसेज यानी खर्चा दिया जाए to set up of her separate kitchen, ताकि वो अपना अलग से किचन बना सके। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, what was the villagers reaction when the aunt explained her case to them, यानी जब उसने, इसकी चाची ने गांव वालों को अपना केस एक्सप्लेन किया, अपने बारे में बताया, तो लोगों का रिएक्शन क्या था? The villagers reaction was mixed one, क्योंकि कहीं भी कोई भी रिएक्शन होता है तो मिक्सड ही होता है, कुछ अच्छे लोग होते हैं कुछ बुरे, यानी जो प्रतिक्रिया थी वो मिली जुली थी। सम सिम्पैथाइज्ड विद हर, कुछ लोग उसे सहानुभूति दिखा रहे थे। While some laughed at her, परंतु कुछ लोग उसके ऊपर हंस भी रहे थे। Others advise her to settle the dispute with Jumun and his wife, और कुछ लोग उसको क्या कह रहे थे कि जुमुन और उसकी पत्नी के साथ आप समझौता कर लीजिए। हर प्रकार की दुनिया होती है, हर प्रकार के अपने अपने सबके व्यूज़ होते हैं, कुछ अच्छे हैं कुछ बुरे होते हैं। आगे है आपका, why was Jumun happy over Algu's nomination as head panch. Jumun क्यों खुश हुआ जब अलगू को क्या कर दिया, नॉमिनेट यानी नॉमिनेशन कर दिया हेड पंच के लिए, उसको बताया गया कि ये हेड पंच बनेगा मेरे फैसले के लिए।
Juman was happy because Algu was his best friend. Juman क्या था? खुश था। क्यों? क्योंकि जो अलगू था उसका पक्का मित्र था। He was sure that his friend would never go against him. और उसको पक्का विश्वास था कि उसका जो मित्र है कभी उसके विरुद्ध नहीं जा सकता। क्वेश्चन नंबर फाइव है, God lives in the heart of the panch, the aunt said, what did she mean? Aunt ने क्या कहा, चाची ने क्या कहा कि गॉड लिव्स इन द, की जो भगवान है वो पंच के हार्ट में, हृदय में निवास करते हैं। इसका क्या मतलब है? आंसर क्या है, इसका मतलब क्या है? She meant that the panch should be impartial like God while giving judgement. इसका मतलब क्या है कि यानी निर्णय सुनाते समय, जिस टाइम पंच निर्णय सुनाता है तो उसके अंदर भगवान उसके सामने होता है और वो क्या करता है कि निष्पक्ष अपना निर्णय सुनाता है, अपना जो जजमेंट करता है भगवान के समान वो निष्पक्ष होना चाहिए, ऐसा चाची उसको बोलती है। What was Algu verdict as head panch, how did Jamun take it? यानी जो अलगू ने मुख्य पंच के रूप में अपना निर्णय क्या सुनाया और जमुन था जो उसने उसको किस रूप में लिया? आंसर क्या बनता है? Algu's verdict was that Jumun must either pay his aunt a monthly allowances. क्या कहा उसने कि अपनी आंट को या तो मंथली अलाउंसेस पे करे, or he must return the property to her, या उसकी प्रॉपर्टी को वापस करे। At this Jumun become Algu's enemy. इसकी वजह से अब जमुन जो अलगू का क्या बन गया, एनिमी बन गया, दुश्मन बन गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है, Algu found himself in a tight spot, what was his problem? Algu ने अपने आप को एक बड़ी विकट परिस्थिति में पाया, उसकी प्रॉब्लम क्या थी, समस्या क्या थी? The problem was one of his fine pair of bullocks had died. क्या समस्या थी? उसके जो बैलों की जोड़ी थी वो उसमें से क्या मर गया था, एक बैल मर चुका था। क्वेश्चन नंबर एट है, why was Algu upset over Jamun's nomination as head panch? जो, जो वो था अलगू, जमुन की मुख्य पंच की नियुक्ति पर कौन परेशान हो गया? अब अलगू परेशान हो गया। क्या था, क्यों हो गया था परेशान वो अलगू? आंसर क्या है? Algu was upset thinking that Jumun would have his revenge on him. Algu ने सोचा कि अब जमुन उससे अपना बदला लेगा, क्योंकि वो पहले उसने उसके चाची के पक्ष में निर्णय दिया था, अब सोचा कि अब उसके विरुद्ध निर्णय देगा, इसलिए वो दुखी हो गया था उसके पंच बनने की वजह से। Question number nine, what was Jumman's verdict as head panch, how did Algu take it. अब जमुन का क्या निर्णय था हेड पंच के रूप में और अलगू ने इसको कैसे लिया? Jumman's verdict was that Sahu should pay Algu the price of the bullock. क्या कहा जमुन ने अब साहू को कि अलगू के बैल की जो कीमत है वो दे दी जाए। Algu was overjoyed and said loudly victory to the panchayat. क्या कहता है, बहुत जोर से चिल्लाता है विक्ट्री टू द पंचायत की, पंचायत की जय हो, पंचायत की विजय हो। क्वेश्चन नंबर टेन जो इसका लास्ट क्वेश्चन है वो देख लेते हैं अभी। Which of the following sums of the story best. इसके अंदर कुछ ना सेंटेंसेस दे रखे हैं, तीन सेंटेंसेस दिए हुआ है इसके अंदर, बुक के अंदर देख लेना आप अपनी। मैंने उसके ओनली आंसर लिखा है, इन्होंने कहा है कि इसके अंदर से बताइए कि इसका सबसे बढ़िया जो सार है वो कौन सा है। बेस्ट बताना था तो बेस्ट बताया और रीज़न भी बताना था। The voice of the panch is the voice of God, कि जो पंच की आवाज़ है वो किसकी आवाज़ है, परमात्मा की आवाज़ है। Sums up the story best, इसके अंदर सबसे बढ़िया जो इसका सार है वो यही है। It is because God is always fair and just. क्यों? क्योंकि जो भगवान है वो सदा क्या होता है, निष्पक्ष होता है और न्यायशील होता है। In the story both Algu and Jumman as panch give fair judgement. इस स्टोरी के अंदर जो दोनों ही थे जुमुन और अलगू, पंच के रूप में फेयर जजमेंट देते हैं, निष्पक्ष निर्णय देते हैं। आज की मेरी वीडियो इतनी ही थी, हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.